गाइज, अगर आपके लैपटॉप या पीसी में स्टार्ट बटन आपका काम नहीं कर रहा है और मेनू आपका नहीं दिख रहा है स्टार्ट मेनू, या आपका टास्क बार में जो भी ऑप्शंस होते हैं जैसे सर्च बार हो गया, फिर इसके राइट साइड में आपका बैटरी का ऑप्शन है, वाईफाई है, वॉल्यूम है, इसके बाद आपका ये डेट एंड टाइम है, ये अगर काम नहीं कर रहा है प्रॉपरली या आपका ये ऑप्शन क्लिक करने के बाद कुछ भी ऑप्शन आपको शो नहीं कर रहा है, तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं, ये प्रॉब्लम जो है उसको आप कैसे रिजॉल्व कर सकते हैं, उसके लिए इसमें मैंने वीडियो में डिटेल में बताया हुआ है। तो सिंपली आपको कोई भी विंडोज़ हो, विंडोज़ आर प्रेस करना है कीबोर्ड से। विंडोज़ आर प्रेस करेंगे सर्च का ऑप्शन आएगा, सी एम डी टाइप करके ओके कर देना है। सी एम डी टाइप करेंगे तो आपका कमांड प्रॉम्प्ट ओपन हो जाएगा। इसमें आपको एक टैग यहाँ पे एंटर करके उसको एक्सेप्ट कराना है। तो यहाँ पे टैग जो डालना है वो रेगडिट डालना है, R E G D I T यहाँ पे टाइप करना है। जैसे यहाँ पे कोई भी यहाँ पे सी यूजर डी यूजर कुछ भी आए उसके आगे आपको सिंपली टाइप करना है R E G D I T. ये टाइप करने के बाद आपको सिंपली एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपकी डेस्कटॉप पे, आपके स्क्रीन पे एक आपका विंडो ओपन हो जाएगा अलग से। उसमें आपको एक ऑप्शन मिलेगा एच की क्लासेस रूट, इस पे आपको क्लिक करना है। राइट क्लिक, आपके माउस का राइट क्लिक या टच पैड का राइट क्लिक करके परमिशंस ऑप्शन आएगा। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको नहीं दिख रहा है एप्लीकेशन का, यहाँ एक बटन है ऐड बटन। ऐड बटन पे आपको क्लिक करना है। ऐड बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पे एक नया विंडो और ओपन हो जाएगा। एक एडवांस का बटन नीचे दिया है, इस पर क्लिक करना है। एडवांस बटन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ एक ऑप्शन है राइट साइड पैलेट में फाइंड नाउ का। फाइंड नाउ का बटन है, उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे आएंगे एकदम सर्च रिजल्ट में, तो यहाँ पे एक ऑप्शन आपको सर्च कर लेना है या इसको अप एंड डाउन करके स्क्रॉल करके आपको देख लेना है। एक ऑप्शन आपको मिलेगा एडमिनिस्ट्रेटर या ऑल एप्लीकेशन का एक ऑप्शन मिलेगा आपको, सॉरी ऑल एप्लीकेशन का ऑप्शन यहाँ पे देख सकते हैं, ये आ गया ऑल एप्लीकेशन पैकेजेज का ऑप्शन है। इस पर आपको सिंपली क्लिक करना है। जब आप इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं, क्लिक करने के बाद ओके करना है। ओके करने के बाद ये ऑप्शन यहाँ पे आ जाएगा। जब ये ऑप्शन आए इसको सेलेक्ट करके नीचे आएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन है फुल कंट्रोल का। फुल कंट्रोल पे आपको क्लिक करके अप्लाई कर देना है। अप्लाई जैसे ही करेंगे ये आपके सिस्टम पे अप्लाई हो जाएगा और यहाँ से ओके कर देंगे ओके बटन से, तो आपका सिस्टम जो है वो प्रॉपरली वर्क करने लगेगा, आपका स्टार्ट मेनू आ जाएगा। तो ये विंडो हम यहाँ से कट करके हटाते हैं, इसको कट कर दिया है। अब ये सी एम डी भी हमने कट कर दिया। कट करने के बाद अब यहाँ पे चलते हैं, स्टार्ट बटन क्लिक करके आपको दिखाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं, अभी स्टार्टिंग में देख सकते हैं, स्टार्टिंग में हमने दिखाया था वर्क नहीं कर रहा था, अब यहाँ पे प्रॉपरली ये वर्क करना स्टार्ट कर दिया है। तो ये था स्टेप, आप अप्लाई करिए, हंड्रेड परसेंट आपका जो प्रॉब्लम है वो रिजॉल्व होगा। तो आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, आपको इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। पसंद आया तो लाइक शेयर कर दीजिए, चैनल पर पहले याद है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के फ्रेंड्स जय हिंद, वंदे मातरम।